हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं कृतिका पांडे स्वागत करती हूं आपका हमारे चैनल पर और आज मैं आपको बताऊंगी Tally erp 9 में स्टॉक ग्रुप, stock category और स्टॉक आइटम कैसे क्रिएट किए जाते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको कोई भी डाउट रह जाए तो प्लीज़ आप हमसे कमेंट करके ज़रूर पूछ लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो stock group, stock category, stock item कैसे क्रिएट किए जाते हैं ये हम सीखेंगे। इसके पहले हम अपनी एक नई कंपनी क्रिएट कर लेते हैं ताकि आपको मैं स्टार्टिंग से पूरी प्रोसेस बता पाऊँ और आपको समझ में आए। तो ऑल्ट प्लस एफ थ्री प्रेस करके हम यहाँ से एक नई कंपनी क्रिएट कर लेंगे और कंपनी के नाम अपना कुछ भी ऐसे रख लेते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ से इसका नाम रख लिया है इन्वेंट्री के नाम से, ठीक है। ऐसे ही इन्वेंट्री के नाम से कंपनी बना के इसको हम सेव कर लेंगे। सेव करने के बाद अब हमें क्रिएट करने हैं स्टॉक ग्रुप, stock category और स्टॉक आइटम। इसके लिए हम जाएंगे अब इन्वेंट्री इन्फो में, क्योंकि ये सारे ऑप्शंस हमें मिलते हैं इन्वेंट्री इन्फो में। इन्वेंट्री इन्फो में जब आप जाएंगे तो आपको यहाँ पे ग्रुप, category और आइटम्स तीनों के ऑप्शन मिलेंगे। पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपको यहाँ से stock category का ऑप्शन नहीं मिलता है तो आपको एफ इलेवन प्रेस करना है और आपको इन्वेंट्री फीचर्स में जाना है। इन्वेंट्री फीचर्स में जाने के बाद अपनी कंपनी को सिलेक्ट करिए और आप देखेंगे कि आपको स्टोरेज एंड क्लासिफिकेशन में एक सेकंड नंबर पे ऑप्शन मिलेगा मेंटेन stock Categories. इसको आप यहाँ से यस कर लीजिएगा ताकि आपके में stock category का ऑप्शन दिखने लगे। उसके बाद आप इसे सेव और सेव करने के बाद आ जाते हैं वापस और यहाँ से क्रिएट करते हैं अब हम स्टॉक ग्रुप। पहले मैं आपको बता देती हूँ स्टॉक ग्रुप का मतलब क्या होता है। देखिए, मान लिया अगर हमने कोई भी कपड़ा परचेज किया, फॉर एग्जाम्पल हमने एक पैंट परचेज की, ठीक है, तो पैंट किस ब्रांड की है उसे हम कहते हैं स्टॉक ग्रुप। जैसे कि वो जो पैंट है वो किस चीज की है, ज़ारा की है या जो भी उसका ब्रांड है वो है स्टॉक ग्रुप। उसके बाद category कि वो पैंट क्या है, तो वो क्लॉथ्स हैं, तो क्लॉथ्स हो जाती है category. और उसके बाद आइटम कि वो पैंट कौन सी है, कॉटन पैंट है या क्या है, जीन्स है, जो भी है उसको कहते हैं आइटम। तो इस तरीके से हमने क्रिएट करेंगे। जैसे कि मान लिया हमने 10 पैंट खरीदी पीटर इंग्लैंड की, तो हम स्टॉक ग्रुप में क्रिएट करेंगे सबसे पहले पीटर इंग्लैंड। ग्रुप का मतलब होता है ब्रांड का नाम यहाँ पे दिया जाता है हमेशा। तो यहाँ पे हम ब्रांड अपना क्रिएट करेंगे पीटर इंग्लैंड। अंडर में प्राइमरी रहता है और should quantities of item be added को यस किया जाता है ताकि एंट्री के टाइम हम उसकी क्वांटिटीज दे सकें। तरीके से आप स्टॉक ग्रुप क्रिएट कर सकते हैं। दूसरा अगर आपको क्रिएट करना है आप यहीं से क्रिएट कर सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पे क्रिएट किया ज़ारा, ऐसे आप ज़ारा बना सकते हो। यस, आप इसे सेव कर दीजिए। तो इस तरीके से आप स्टॉक ग्रुप क्रिएट कर सकते हैं। ऐसे ही आप मल्टीपल स्टॉक ग्रुप भी एक साथ क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ से stock category अगर क्रिएट करना चाहते हैं, मैं आपको एक बार बता देती हूँ स्टॉक ग्रुप मल्टीपल कैसे क्रिएट किए जाते हैं। तो सिंगल आपने क्रिएट करके देख लिए, डिस्प्ले से आपको ये दिखते हैं जो आपने क्रिएट किए हैं, और अल्टर में जाके आप उनको एडिट कर सकते हैं और डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। डिस्प्ले में सिर्फ दिखते हैं, देख सकते हैं, अल्टर में जाके एडिट और डिलीट कर सकते हैं। तो मल्टीपल अगर आपको एक साथ क्रिएट करने हो तो आप मल्टीपल कैसे क्रिएट करेंगे, इसके लिए आप क्रिएट पर क्लिक करिए। इसके बाद अंडर ग्रुप आप यहाँ से दे दीजिए कि आप कौन सा स्टॉक ग्रुप क्रिएट कर रहे हैं, तो आप यहाँ पे ऑल आइटम दीजिएगा, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ से जितने भी आपके ग्रुप हैं वो आप बना लीजिए। जैसे कि मान लिया मैं एचपी का लैपटॉप खरीद रही हूँ तो एचपी बना लिया, अंडर में हमेशा प्राइमरी रहता है, शुड क्वांटिटीज ऑफ आइटम को यस किया जाता है। दूसरा मान लिया मैं, मैं डेल का लैपटॉप खरीद रही हूँ, डेल का बना लिया प्राइमरी और इसको यस कर दिया। ऐसे आप मल्टीपल यहाँ पे भी क्रिएट करके इनको आप कंट्रोल ए से सेव कर सकते हो। तो एक साथ आप कई सारे ग्रुप बना सकते हैं, वही सेम चीज आपकी डिस्प्ले और अल्टर में आपको मिलेगी। तो बात आती है Category की। Category में बात आती है कि हमने क्या खरीदा है, तो हम क्लॉथ्स की बात कर रहे हैं, क्लॉथ्स की बात कर रहे हैं और साथ में इलेक्ट्रॉनिक की बात कर रहे हैं। तो ये हमारे हो जाते हैं Categories. तो Categories भी आप सिंगल और मल्टीपल बना सकते हो। पहले हम सिंगल बना के देख लेते हैं। एक हमने यहाँ से बना ली है क्लॉथ्स के नाम से, बन गई। ऐसे ही आप इसमें और भी बना सकते हो। बात आती है अगर मल्टीपल क्रिएट करने की, तो क्रिएट पर जाइए और यहाँ से आप यहाँ से ले लीजिए ऑल Items, ठीक है। Category में भी ऑल आइटम ही लिया जाता है। उसके बाद आप यहाँ पे अपने बना लीजिए कि आप क्या-क्या चीजें परचेज कर रहे हैं। जैसे मैंने कहा कि इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम हम परचेज कर रहे हैं, अंडर में प्राइमरी ही रहेगा। दूसरा अगर मान लिया आप कुछ खाने की चीजें खरीद रहे हो तो आप उसको एडिबल Items में रख सकते हो, ठीक है। तो आप इसे भी यहीं पे अंडर में प्राइमरी ही रखिएगा। तो ये होती है Categories, इन्हें भी आप बनाने के बाद में कर या फिर आप इन्हें एंटर करके भी सेव कर सकते हैं। तो आपने देखा इस तरीके से हम Category बना सकते हैं। डिस्प्ले से हम Category देख सकते हैं, देख रहे हैं आप जितनी भी हैं, और अल्टर में जाके इन्हें हम एडिट कर सकते हैं या फिर ऑल्ट से डिलीट भी कर सकते हैं, ऑल्ट डी से, ठीक है। Tally में जो भी चीजें डिलीट की जाती हैं वो हमेशा अल्टर में जाके ऑल्ट प्लस डी के साथ डिलीट की जाती है, ये मैंने पहले भी बताया हुआ है। इसके बाद अब अगला ऑप्शन आता है स्टॉक आइटम का। यहाँ से अब हम आइटम बनाएंगे कि हम परचेज क्या कर रहे हैं। आइटम भी आप एक साथ सिंगल और मल्टीपल बना सकते हैं। जैसे कि मैंने पहला आइटम दिया कि हम, अ, पीटर इंग्लैंड के हम जीन्स परचेज कर रहे हैं, तो मैंने बनाया जीन्स। अंडर में किस ब्रांड की है, पीटर इंग्लैंड की है। Category क्या है इसकी, क्लॉथ्स Category है, ठीक है। फिर बात आती है यूनिट की, तो यूनिट क्या होती है, मेजर करने के लिए यूनिट की जीन्स किसमें मेजर की जाती है, तो जीन्स मेजर की जाती है पीसेस में, तो इसे हम यहाँ से भी बना सकते हैं और पीछे से भी बना सकते थे, बाहर से भी। चलिए एक बार बाहर चलते हैं, अब आपको पहले यूनिट भी बता देते हैं, ठीक है। तो स्टॉक आइटम के नीचे यूनिट का भी ऑप्शन था, यहाँ से हम यूनिट भी क्रिएट कर सकते हैं कि जीन्स हमारी मेजर होती पीसेस में, तो हमने पीसेस का बनाया। आप यहाँ से केजी वगैरह का भी बना सकते हैं, ठीक है, क्योंकि जो भी चीजें हम लोग परचेज करते हैं उनको मेजर करने के लिए भी कुछ चाहिए होता है। तो वापस अपना हम स्टॉक आइटम यहाँ क्रिएट कर लेते हैं जीन्स, इसके बाद पीटर इंग्लैंड, फिर Category में क्लॉथ्स, और इसको हम काउंट करेंगे पीसेस में, इसे आप सेव कर दीजिए। इस तरीके से आप स्टॉक आइटम क्रिएट कर सकते हैं। मान लिया अगर आप कीबोर्ड ले रहे हैं तो हमने यहाँ से दे दिया कीबोर्ड। कीबोर्ड किस कंपनी का है तो हमने दिया कि वो एचपी का है। उसके बाद Category क्या है उसकी, इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम, किसमें काउंट होगा, पीसेस में, और इसको हमने सेव। तो आपने देखा कि कितनी आसानी से हम इसमें स्टॉक ग्रुप, stock category और स्टॉक आइटम क्रिएट कर सकते हैं। I hope आप लोगों को सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। कोई भी डाउट रह जाए तो आप हमसे कमेंट करके जरूर पूछ लें। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। हम लोग मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से टॉपिक के साथ में। Till then keep learning and exploring. Have a nice day.